हिंदू लड़के ने मुसलिम लड़की से मंदिर में की शादी, दूनों परिवार खुश. एक और जहां आजकल लब जिहाद की चर्चा जोरों पर है वहीं और रहया में हुई एक शादी सुर्खियां वटोर रही है. यहां अलग-अलग धर्मों के दो परिवारों की रजामंदी से प्रेमी जोड़ा शादी के बंधन में बंद गया. दिल्ली की रहने वाली रेश्मा और और औरहया के अमन ने बिधूना कस्पे में भगवान शंकर के मंदिर में हिंदू रीती रिवाज से शादी कर ली. शादी में दोनों के परिजन पहुँचे और नवदमपती को आशीरवाद दिया. उन्होंने कहा कि बच्चों की खुशी में ही हमारी खुशी है. आपको बता देखी, विधूना के बराहर निवासी अमन दिल्ली में नौकरी करने गया था. वहीं, उसका परिचे दिल्ली की रहने वाली रेशमा से हुआ. इसके बाद दोनों में दोस्ती हुई और फिर प्रेम हो गया. तभी इन दोनों ने मजहबी बेरियों को तोड़ते हुए शादी करने का फैसला लिया. इसकी जानकारी जब रेशमा एवं अमन के घर वालों को हुई तो दोनों परिवारों के लोग बच्चों की खुशी के लिए राजी हो गए. शनिवार रात बिधूना में प्रसिद शंकर जी के मंदिर पर दोनों परिवारों की मौजूदगी में अमन एवं रेशमा ने हिंदू रीती रिवाज से अगनी के फेरे लेकर एक दूसरे के हो गए. और साथ में जीने म करने की कसम खाई. शनिवार की शाम बिधूना में भगवान शंकर के मंदिर में दोनों परिवारों की मौजूदगी में अमन और रेशमा ने हिंदू रीती रिवाज से अगनी के फेरे लेकर एक दूसरे के हो गए. नब्दमपती को दोनों परिवारों ने आशिरवाद दि है. हम अपनी बेटी की खुशी में ही खुश है.